बुर्ड बुर्णी इस पर पेरेंट्स एमाइडियर स्टूरेंट्स वलक्म अगेरिन मैंसमाटिक्स फ्लासिस आई वप्यार दूइए अग्राइड अग्राइड ली एंड सेपाटिया हूं लास्ट वीडियो यह ने एक्सेस्जाइज 20 एके बंटू 17 कोशिन कंप्रीर किये आज हम कोशिन 18 से स्टार्ट करेंगे तो कोशिन 18 क्या है माले पास कि लबुल्यम ऑफ रूम इस 378 मेटर क्यों अड़ एड इन्ट फ्लोर इस 84 मेटर स्टूरा फाइड दा हाइड अग्रे अग्रे अग्रेट को बताया कि जो वर्लूम का हमाले पास बढूला होता है रूम क अगर मुझे हाइड फाइड फैसके हाइड करनी है तो मैं वोल्यम को एम ऐसे डिवाइड कर शाही तो हमाले पास अग्रे कीज़ें है तो हमाले पासζ एड वल्ज मेटर 50 की से खिले होता होता है इकल भीन स्टूर अटे फीलीन पर बीने चैंसल आउट करोगे आंसल आपने पार 4.5 मेटर एर जो भी रूम है जिसका बोल्म तो 378 है और एरिया 84 मेटर है जो हमारे पास हाइट आएगा फूपना होगा 4.5 मेटर इस तरीक से आपको एक कोशन वाइट है आप कोशन नम्र 19 आपको खुद करना है आप करेंग पार लुट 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 कोशन आपको दिया गया है और आफ्टर डाविशन 60 सेंटी मेटर 45 सेंटी मेटर एंड लुट रटीट तू सेंटी मेटर फांट थिकनेस ओंड वूट बीन 2.5 सेंटी मेटर ओल अगा यह कहा रहे हैं कि वृटका कोई बोक्स है क्यूबिकल कोवक भऌकआऽ क्यों फों में है जो वोक से उसकी एसकी थीकनेस है हमाने पास इसकी इसकी सbles ए इससरे बाउंडरी ही एस Dart evidence ऐसे तूप ट्वाने फांटी मेटर Inter kost अगे तो हम क्या करेंगे की दिद गूस का मोम निकालेंगे और उसके इस दॉल निकालेंगे , और दोलों को मैुंस कर देंगे, तो मारें पास क्या होगा इस बोक्स , जिस वुट से बनेगे उसका बॉल्यूम आ जाए सबसे पहले एक्स्टरल, यह निए टोटल, एक्स्टरल लैंट, 60 सेंटिमीटर, एक्स्टरल ड्रैथ, 45 सेंटिमीटर, और एक्स्टरल लैंट, 32 सेंटिमीटर, तो बोलूम चाहोगी यहां से, वोलूम के लिए टो अंदर वाले वोलूम के लिए ब्रैथ भी और रही इंटर लैंड, वोलूम चाहीं, इनल लैंट, तो देखो टोटल 60 है minus 2.5 में यहां से minus कुर 2.5 में यहां से minus कुर 275 अधो 2.5 को 2 तैम लुखो या 2.5 को 275 अधो 60 minus 5 45 एक सी लिए इनर ब्रैथ 45 2.5 into 2 इकलस को 45 minus 5 इकलस को 40 यह भी 455 cm यह भी 40 cm यह भी 40 cm दा इनर height तो 32 minus 2.5 multiply by 2 32 minus 5 इकलस को 27 cm अब मुझे inner volume भी चाहिए तो inner volume तो सभी terms को multiply कर होगी 55 multiply 40 तो सभी मुझे प्रूम्स को multiply करेंगी तो आंसर आएगा 59,400 cm क्यों आप इसके बाद देखो total हमारे पास जो box ता उसका volume आगया और अंदर जो space empty है उसका volume आगया अब volume भुड के लिए हमें क्या दबना है अंदर वाले volume से यह नि जो total volume है उसमें इसे हम क्या करेंगे जो inner volume आउसको subtract करते हैं subtract होगो तो 27,000 cm3 अंसर आपस आ जाएगा तो पहले हमें गया क्या total volume find out क्या फिर inner volume find out क्या दोनों को minus कर दिया तो wood का volume हमारे पास आ गया है question number 20 था 21,22 आपको खुट रही जाना है आप करेंगे question number 23 question number 23 के हमारे पास the external dimension of a close wooden box close wooden box है फुरी तरह से close है 62 cm, 30 cm and 18 cm if the box is made of 2 cm thick wood find the capacity of box जैनि सिर्फ आपको capacity box की बताने कि उसके अंदिर कितना part आएगा और उसके साथ हमें क्या करना है सिर्फ उसका inner volume बताना है minus नहीं करना सिर्फ inner volume बताना है वोडिका boost थे कि जैसे पनी last question में किया था inner भी निकाला है external भी निकाला है अब इसके बात थिक्रेस क्या है बुड़ की थिक्रेस है मारे पास 2 cm मेटा तो को close box है हर तरीके से क्या हुआ कि 2 cm 2 cm हर से सिर्फ तो यहां से यह length लेजेगी कि अंदर कि उसकी capacity कुछ नहीं है इसकी सिर्फ अंदर का होगा मोलत उसमें का नहीं होगी हम को अलपे कुछ नहीं लगा रहा है सिर्फ उसका जो फ्लोल सरे का रुफ तक उसको पूली तरह से फिल का रहा है length 60-2 multiply 60-4 equals to 56 cm लेटर then breath equals to 30-2 into 2 30-5 is 20 6 cm and height 80-2 into 2 80-4 80-4 40-70 हमें volume निकालना चाहिए volume इस एक वन होगा capacity of the box capacity के वन होगा length into length into height यहीं कुछ ने length breath रहा है 56 multiply 46 multiply सबी ट्रव को multiply रहोगे तो answer है 21,212 cm cube सिर्फ नहां तक बुच्छा गया था तो इस question में आपको हां तक ही find out तो वही है boxes वाले question है inner dimension outer dimension है सिर्फ उनची जोगा अपन है open box तो उसका मतलब क्या होगा अपर से वह लागवा है जैसे यह हमारी shape है यहां से यह open यहां से हमारी यह वाला PSM count नहीं तो question number 23 होगे 24 खुद करना है आपको question number 25 question number 25 कि है हमारे पास find the volume lateral surface area and total surface area of cube whose edges is 7 meter 5.6 cm and 8 decimeter and 5 cm तो यह को हमारे पास volume, lateral surface area and total surface area cube के लिए क्या होता है volume के लिए formula मैं आपको बताया था side cube यहींने सभी dimension को multiply करोगी को side cube हो गया total surface area होता है 6 side scale and lateral surface area होता है 4 side scale first part में 7 meter है second part में 5.6 meter है third part में मैं आपको third part जाएं 8 decimeter and 5 cm तो इसको complete cm में गर्मट करेंगे तो decimeter to cm करेंगे multiply by 10 1170 meter 6 cm square find its volume अभी पास total surface area given है question में total surface area of cube 12 1176 cm square आपको volume तो volume के ली हमें side आप इससे side-पर index कर सकते है 6 A square सकते है total surface area तो 1176 नहीं होगा आप 6 को कौन नहीं गृटिप्लाय हो बांकर दिदाइगुट, धबाकर हो गशा होगी, तो 196. अब एस्टाय होगी होगे, मृटास 196. उसके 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 इबाइप्लाय होदे, और अंदर बूत अगशा होगा, फॉर जो पास, फॉर पॉरेंगी। सब्सक्राइब करना है इसी तरीके से आपको कुछ नुम्बर्स बताने हैं कि के इसे पाइब करना है तो आपको कोशी नुम्बर्स बताने हैं कि कोई एक क्यूब है जिसकी side को अगर double किया जाए जिसकी h को double किया जाए तो कितने टाइम उसका purple surface एक हो जाएगा और कितने टाइम उसका volume हो जाएगा तो हम लेट करके इसमें let the h of cube be a तो volume क्या होगा हमारे पास? a cube of total surface एक हो जाएगा 6a square अब यह कहा रहा है कि अगर मैं इसकी h को double करते हूँ then मैं h b double h को क्या जाए? double कर दिया जाए तो कैसे हो जाएगा तो यानि अब पहले 8 ही अब कितना होगा आप 2a अब उठकरा बहुए लिए a की वेले हो 2a cube 2a cube नहीं 8a cube total surface area एक हो जाएगा 6a square था 6 into 2a square 6 multiply by 4a square 6424a square अब आपको यह बताना है कि कितने time होगा तो उस time में आपको क्या करना है चो new area आया है जो भी आपकी new volume है उनका new job की volumes है उनका आप क्या करोगे ratio फाइंड आपको 8a cube by a cube a cube से a cube यानि पहले 1 थाफ फिर अब कितना होगा 8 होगा तो volume होगा 8 times और total surface ही जा कितना होगा हाली यह देखने आपको 24a square पहले था 6a square तो कैसे लाट किया 6 on the 6 6 holds are 24 जाली 4 times तो 4a square बना गया पहले 1 था अब कितना होगा 4 तो 4 time होगया 29 में ने करा दिया है question number 30 आपको खुछ ट्राई करना है कितना है